नमस्कार यूस और आप सब लोग क्याते हैं आशागती हों आज़ोंगे अच्छे होंगे इस्वास्तोंगे और मेरा शिव पुरान का पार्ट अवश्य देखते होंगे तो सबसे पहले हम जाड़ लेते हैं कि कल तक हमने कहां तक बढ़ा था तो कल तक था की कल यूद की इस्थियां सदा प्राया सदाचा से भस्तों और पती का अपमान करने वाली होंगी साससुच से द्रो करेंगी किसी से बहर नहीं मानेंगी मलिन भोजन करेंगी कुछ से हाव-भावे तकपर होंगी उनका शील सबाब बहुत बुरा होगा और वे अपने पती की सेवा में सदाई भेमो कहूंगी सुद्जी इस पकार जिनकी बुद्धी नस्र हो गई है जिन्होंने अपने धर्म का त्याक कर दिया है ऐसे लोगों को यह लोग और परलोग में उत्तमगती कैसे बुराब कोगी इसी जिन्ता से हमारा मन सदाई भ्याक कुल जाता है फरोपार के समान दूसरा कोई धर्म नहीं है अतह जिस छोटे से उपाय से इन सब के पापों का तत्का नाश हो जाए उसे इस समय के पूरवग बताईए क्योंकि आप समस्त्र सिध्धानतों के ग्याता है तो कल तक यहां तक था मैं आपको बता दूँ कि जो लोग नहीं जानते हैं जो लोग आप पहली बार पार दे रहे हैं देख रहे हैं उनको मैं बतातु हुए मैंदिर के लिए है एक शुपकाई है जाहती हुए चाहती हुए कि आप लोग मेरा सभ्सक्राइब करें लाइक करें और शियर करें और लुट करें आप लोग मेरा इसमें टाकि मैं इस्ट Space को पूर्ण कर पूर्ण कहें तो में इसमन्दी के वीडियों टलती हूं आप लगा और मुझे बताएं कि आपका मेरा बात की सबलार तो मत respectfully आ kangot तो मेरा पाट किसे लगा कमेंड बोक्स मुझे अवश्य बताएं और यह शिव गुरान का पाट है और बहुत ही इंट्रेस्टिंग है बहुत अच्छा लग रहा है और उवीद करती हूं कि आप लोग कभी अच्छा रहा करके मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है तो अब हम चलते हैं आज के बाट पर स्वागत करती हूं मैं आप सभी का अपने इस कारिकर्म शिव परान में तो व्यासी करते हैं कि उन भावित भावित आत्मा मुनियों की यह वासन का सुजी मनिमन्द भगवान शंकर का समन्द करके उनसे इस वेकार बुले कि सुजी कहते हैं फिर सादू महात्माओं आपने बहुत अच्छी बात मुची है आपका यह प्रशन तीनों लोगों का हित करने वाला है मैं गुरुदेव व्यास का समन्द करके आप लोगों के स्नेवश इस विशे का वर्णन अविश्व करूंगा आप आदर्वुर्वक है सबसे उत्तम जोशेप कौरान में विवीदान्त का सार सरवस्तू है और उसने भागवान श्यक्ट observator का समस्तों पाप राज्चों से उद्धार करने वाला है इतना ही प्रभाव की दिश्टी से बुद्धी अविस्तार को प्राप्त हो रहा है वे प्रवरों उस सर्वतम शिव पुरान के अध्यन मात्र से वे कल्यू के पापासक्त जीव शेष्टतम गति को प्राप्त हो जाएंगे कल्यू के महान उत्पात तभी तक जगत में निर्वयाव के वीचरेंगे जब तक यहाँ शीव पुरां का उध्यन होगा इसे वेद के तुल्ले माना गया है इस वेद कल्प पुरां का सबसे एले भगवान शीव ने ही प्रण्यान किया थाा विद्देश्वर सहिता रुद्ध सहिता विनायक रुद्र सहिता वायवी सहिता तता धर्म सहिता इस पुराण के बारा भेज या खंड हैं ये बारा सहिता हैं अच्चन्द पुर्णे में मानी गई हैं ब्रामनों अब मैं उनके शलोकों का संख्या बता रहा हूं आप लोग व्यासब आधर पूर्वक शुरें पुद्वेश्य सहिता में दस हजार शलोक हैं रुद्र सहिता विनायक सहिता उमा सहिता और मात्र सहिता इन में से पृतेग में आठ आठ हजार शलोक हैं ब्रामनों एकदश रुद्र सहिता में तेरह हजार कैलास सहिता में छे हजार शत्रुद्र सहिता में तीन हजार कोटी रुद्र सहिता में नो हजार सहस्त्र कोटी रुद्र सहिता में ग्यारह हजार वाइव ये सहिता में चार हजार तथा धर्म सहिता में बारह हजार शुरोक हैं इस प्रकार मूल शिव परान की शुलोक संक्या एक लाख है परन्तु व्यास जी ने उसे 24,000 शुलोकों में संशिप्त कर दिया है पुरानों की क्रम संक्या के विचार से इस शिव परान का इस्थान चोथा है इसमें 7 सहिंताएं हैं पूरकार में भगवान शिव ने शुलोक संक्या की दिश्थी से 100 करोर शुलोकों का एक एक ही पुरान ग्रंथित क्या था सिस्थी के आदी में निर्मित हुआ जब पुरान साहित थे अत्यंत विस्थित था फिर द्वापर आदी युगों में द्वेपायन आदी महरुष्यो हुररों ने जब पुरान का 18 मांदा बागों में विवाजन कर दिया उस समय शंपून पुरानहों का के लग शुलोक में बटा हुआ है इसकी पहली सहिता का नाम विद्वेशय सहिता है दोसी गुद्व सहिता संपली चाहिए। अले स्वा सित सहिता यह सैठ्द सहिता इन सइताइं सक इस शिव पुरान वेद के तुल्ले प्रवानिक तता सबसे उत्क्रेश्ट्र गति प्रतान करने वाला है यह निर्मल शिव पुरान भगवान शिव के द्वारा ही पति पाजित हैं इसे शैव शिरोमनी भगवान व्यासने शंशेप में संकलित किया है यह समस्त जीव समझाए के के लिए उप्पारक त्रिविद्य तापों का नाश करने वाला तुलनारहित एवन सत्पूशों को कल्याइब प्रधान करने वाला है इसमें वेदान्त विज्ञान में प्रधान तता निश्क पर धर्म का पतिपादन किया गया है यह पुरान इंशारहित अंतह करनवाले त्रिवर्गती बाक्ति के साधन का युवर्णन है यह उत्तम शिवपर्णान समस्त प्राणों में विश्रेष्ट है वेद्वेजान्त में वेद्रूप्ते विसित्परम प्रमात्मा का इसमें गान किया गया है जो बड़े आदर से इसे पढ़ता और सुनता है वे भगवा शिवकाप यह होगा प्रमगती को फ्राप्त कर लेता है तो आज का पार्ट में यहीं पर पूर्ण करती हूं कल फिन मिलेंगे एक नई पार्ट में एक नई तरंगेसा तक तै के लिए ओम नमा शिवाए